Welcome friends, आज jayakijaikedarthali की स्पेशल डिश है कच्चे आम का खट्टा मीठा अचार। इस अचार की विशेषता यह है कि इसे बनाने के लिए मैं किसी भी प्रकार का कोई ऑयल, प्रिजर्वेटिव यूज़ नहीं करूँगी। इसे बनाने के लिए मैंने एक किलो कच्चा आम लिया है, जिसे धोकर सुखा लिया है। अब इस आम को मैं छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंगो कटर से काट लूँगी। आम को बराबर से छोटे-छोटे टुकड़े में काटना है, क्योंकि एक बराबर के टुकड़े देखने में अच्छे लगते हैं। साथ ही हमें ये ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार का पानी का कोई अंश आम से टच न करे या आम में न रहे, क्योंकि अचार खट्टा हो या मीठा हो, यदि उस पर पानी का अंश आ जाता है तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। देखिए, अब आम हमारे कट के बिल्कुल तैयार हैं और हम कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें ये कटे हुए टुकड़े डालेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि गैस एकदम धीमी हो, क्योंकि धीमी आंच पर ही ये अचार अच्छा पकता है। अब हम इसमें दो चम्मच नमक और दो चम्मच हल्दी डालेंगे और इसे डाल करके खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। बराबर चलाते रहेंगे, क्योंकि अभी आम ने पानी नहीं छोड़ा है तो इसमें नीचे लगने का डर रहता है। हम चाहें तो इसे पाँच मिनट के लिए ढक भी सकते हैं। ढकने से ये जल्दी मुलायम हो जाएंगे। और ऐसे तो नॉर्मली ये लगभग दस से बारह मिनट में आम गल करके मुलायम हो जाएंगे। इस अचार को बनाने में केवल आधे घंटे का समय लगता है और ये बहुत स्वादिष्ट व चटपटा होता है। हम इसे अच्छे से मिला देंगे ताकि नमक पूरा अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए, क्योंकि ये अचार जो है नमक के पानी में ही पकता है। अब इसी बीच हम Panch phoran का दो चम्मच मसाला लेंगे, जिसे मैंने भून कर रखा है, और इसे दरदरा कूट लेंगे। इसे हम अंत में डालेंगे। देखिए, आम थोड़ा-थोड़ा पानी छोड़ने लगा है और जब ये पानी छोड़ देगा और मुलायम हो जाएगा तब हम इसमें चीनी डालेंगे।
आप देख सकते हैं कि इस आम में पानी दिखाई दे रहा है। मैंने इसके लिए लगभग डेढ़ किलो चीनी ली है। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब आम पानी छोड़ चुका है और हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी हमें एक साथ पूरी नहीं डालनी है, पहले हम थोड़ी चीनी डालेंगे और जब वो चीनी मेल्ट हो जाएगी, शीरा सा बनने लगेगा, तो हम थोड़ी और डालेंगे और अंत में हम पूरी चीनी डाल देंगे। ये अचार खाने में बहुत चटपटा, बहुत टेस्टी होता है और यदि इसे सावधानी पूर्वक रखा जाए तो हम इसे साल भर खा सकते हैं। आप देखिए, चीनी अब इसमें पूरी अच्छी तरह से मिल रही है और शीरा सा बन रहा है। और इस आम का जो प्रिजर्वेटिव है वो यही चीनी है। इस अचार को हम चीनी की वजह से, जैसे हम मुरब्बा बना करके साल भर खाते हैं, उसी प्रकार इस अचार को भी हम चीनी से बना करके सुरक्षित रख के साल भर खा सकते हैं। अब देखिए, आम के इसमें उबाल आ चुका है तो मैं इसमें Panch phoran का वो मसाला जिसे मैंने दरदरा कूट कर रखा था मिला दूंगी। इससे इसका स्वाद बहुत बढ़ जाता है। साथ ही मैं इसमें दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालूंगी, दो चम्मच भुना हुआ जीरा डालूंगी और सारी चीज़ें डाल करके खूब अच्छे से मिलाऊंगी। इसे मिलाने के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा सा यमी सा दिखाई दे रहा है। और अब हम इसमें दो चम्मच काला नमक डालेंगे। काला नमक जो है इस अचार के स्वाद को और भी बढ़ा देता है।
डालकर हम अच्छे से मिला देंगे। देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट अचार बिल्कुल तैयार है। इसे हम केवल पाँच मिनट और आंच पे रहने देंगे और फिर हम उतार करके ठंडा करेंगे। इस अचार को हम रोटी, मठरी, पूड़ी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ स्वाद से खा सकते हैं। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे सूखे जार में भर करके रख देंगे और वर्ष भर इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? आप ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में मुझे भी बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, नमस्कार।